बिहार की हॉट सीटों में सबसे ज्यादा चर्चा सारण की हो रही है। इस सीट से RJD सुप्रीमो lalu prasad yadav की बेटी rohini acharya चुनाव लड़ रही हैं। rohini acharya की टक्कर बीजेपी के प्रत्याशी Rajiv Pratap Rudy से है, जो कि वर्तमान में सांसद भी हैं। वहीं यहाँ बिहारी और स्थानीय का मुद्दा जो है वो राजनीति को गर्माता दिखाई दे रहा है। गुरुवार को नामांकन के दौरान Rajiv Pratap Rudy ने rohini acharya के पता को लेकर सवाल उठाया था और निशाना साधा था। अब इस पूरे मामले पर rohini acharya ने बीते दिन Facebook पर अपनी प्रतिक्रिया भी दे दी है। जी हां, rohini acharya लगातार सोशल मीडिया पर एक्टिव रहती हैं और विपक्ष की तरफ से जो उनसे सवाल किए जाते हैं उन पर निशाना साधा जाता है, तुरंत ही वो उसका जवाब सोशल मीडिया पर देती हैं। इसी कड़ी में rohini acharya पर जो सवाल उठाया गया था बाहरी को लेकर, rohini acharya ने अपने Facebook पर बीते दिन प्रतिक्रिया दी। उन्होंने अपने पते को लेकर पूरा विवरण देते हुए कहा है कि आपको तो लोग पहचानते तक नहीं है। Rajiv Pratap Rudy पर हमला बोलते हुए rohini acharya ने लिखा है, आप स्क्रीन पर देख सकते हैं कि सांसद महोदय, मैं तो बिहार की बेटी हूँ, सारण के समीप फुलवरिया सेलार कलाम मेरा ददिहाल है, मायका है, हिच्छन बिघा मेरा ससुराल है। चुनावी हल्फनामे में दिया गया पता मेरा स्थानीय पता है और अब Chhapra में रोजा मेरा स्थानीय पता है। वहीं rohini acharya ने आगे ये भी लिखा कि सांसद महोदय, मैं आपकी तरह नहीं हूं जो हवा हवाई जिंदगी जीते हैं और Chhapra के स्थानीय होने के बावजूद जिसके कदम यदा कदा ही Chhapra की धरती पर पड़ते नजर आते हैं। अपने पति, अपने परिवार के साथ पत्नी मातृ का निर्वाह करते हुए मैं सिंगापुर में रहते हुए भी एक साल से जितनी दफा अपनी भूमि, अपने घर बिहार आती हूँ, उतनी दफा तो आप देश में रहते हुए 5 वर्षों में सारण तक नहीं आते। मैं क्या बोलूं, सारण की जनता ही कहती है कि वर्षों से सांसद महोदय का चेहरा तक नहीं देखा। ज्यादातर लोग तो सांसद महोदय को पहचानते तक नहीं है। बता दें कि बीजेपी के प्रत्याशी Rajiv Pratap Rudy ने गुरुवार को नामांकन दाखिल किया था। इस दौरान भव्य सभा का आयोजन किया गया था और सभा को संबोधित करते हुए उन्होंने RJD प्रत्याशी rohini acharya पर जमकर खुले मन से निशाना साधा था। उन्होंने rohini acharya के पते को लेकर सवाल उठाया था। Rajiv Pratap Rudy ने rohini acharya के नामांकन पर्चे में दिए गए पते को लेकर एफिडेविट को दिखाया और बाहरी बताते हुए हमला बोला था। वहीं इस पर rohini acharya ने सोशल मीडिया के माध्यम से अब पलटवार कर दिया। देखिए, जो लोकसभा का ये सीट है सारण, ये lalu prasad yadav के लिए जो कह सकते हैं कि परंपरागत सीट है और ऐसे में rohini acharya राजनीति में डेब्यू कर रही हैं सीट से और उनका मुकाबला अभी बीजेपी के सिटिंग एमपी Rajiv Pratap Rudy से, और Rajiv Pratap Rudy जो है वो लगातार यहाँ से जीत दर्ज करते आ रहे हैं, लेकिन कई बार उनका वीडियो जो है rohini acharya शेयर करती दिखाई दी है सोशल मीडिया के माध्यम से, लगातार उन पर हमलावर हैं और ये सोशल मीडिया जो है इस पर लगातार rohini acharya एक्टिव हैं और Rajiv Pratap Rudy उन पर सवाल उठाते हैं और rohini acharya इस माध्यम से उनको जवाब देती नजर आ रही हैं। darsh news पर फिलहाल के लिए इतना ही। देश, दुनिया और बिहार और झारखंड की तमाम खबरों को देखते रहने के लिए बने रहें darsh news के साथ। धन्यवाद।